नमस्कार दोस्तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि MSN CETA M टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है MSN CETA M टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और MSN CETA M टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि MSN CETA M टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए MSN CETA M एक ब्रैंड नेम है MSN CETA M टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है MSN CETA M टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन सीटा गलिप्तिन और मेटफोर्मिन होता है जब किसी व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो तब डॉक्टर दो दवाओं के कॉम्बिनेशन वाली MSN CETA M टैबलेट को लेने की सला दे सकता है MSN CETA M टैबलेट का उप्योगर टाइप 2 डाइबिटीज में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है MSN CETA M टैबलेट शरीर में ब्लड शुगर के लेविल को कम करती है शरीर में शुगर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेविल ज्यादा रहने की वज़ह से किड्नी डैमेज हो सकती है आखों की देखने की द्रिष्टी कम हो सकती है और शरीर की नसे डैमेज हो सकती है इसलिए शरीर में शुगर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है खाना खाने के दो घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ती का ब्लड शुगर लेवल 140 से कम होता है खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ती का ब्लड शुगर लेवल 140 से लेकर 200 के बीच में है तो वह व्यक्ती परी डाइबिटिक स्टेज पर है परी डाइबिटिक स्टेज पर शुगर लेविल को बिना दवाओं की मदद से नियंत्रण में किया जा सकता है. यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल 200 से ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डाइबिटीज की समस्या है. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में MSN CETA M टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में MSN CETA M टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे जुकाम होना, खासी होना, गले या फेफडों में इंफेक्शन होना, दस्त होना, कब्ज होना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना, शरीर के जोडों वो मासपेशियों में दर्ध होना, मौ के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्ध होना, पेट में दर्ध हो के साथ लेने से शरीर का ब्लडर शुगर लेविल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है. MSN CETA M टैबलेट की वज़र से एलर्जिक रियेक्शन भी हो सकता है. यदि आपको MSN CETA M टैबलेट को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुह गले होठो या तवचा पर सूजन, तव तवचा पर खुजली, तवचा पर रैशिस या एकदम से बुखार होता है. तो आपको तुरंत ही डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए. क्योंकि ये लक्षन एलर्जिक रियेक्शन के हो सकते हैं. और एलर्जिक रियेक्शन होने पर तुरंत मेडिकल ट्रीट्मेंट की लेना रेक्मेंडेड होता है. या MSN CETA M टैबलेट को खाना शुरू करने से तुरंत पहले लेना रेक्मेंडेड होता है. MSN CETA M टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में ब्लड शुगर के लेविल की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अ इसलिए आपको MSN CETA M टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे की MSN CETA M टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको MSN C CETA M टैबलेट के साथ साथ regular exercise करनी चाहिए. चिंता वतनाव से बचना चाहिए, परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए. और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो वजन को कम करना चाहिए. टाइप 1 डाइबिटीज होने पर, कोई सर्जरी होने पर, डाइबिटिक कोमा होने पर और डाइबिटिक कीटोसिस होने पर MSN CETA M टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है. ब्लडर शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको MSN CETA M टैबलेट को लेने के बाद skip नहीं करना चाहिए. और आपको MSN CETA M टैबलेट को लेने के बाद आपको अपने regular schedule पर खाने का सेवन करना चाहिए. प्रेगनेंट महिलाओं में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है. प्रेगनेंट महिल और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए MSN CETA M टैबलेट का सेवन करना recommended नहीं है. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना. चैनल को सब्सक्राइब कर लेना. और अगर आपका MSN CETA M टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.